इंडिया के हर मेट्रो सिटी में एक कॉमन प्रॉब्लम है कि नए हाउसिंग प्रोजेक्ट्स बनाने के लिए बहुत ही कम ज़मीन अवेलेबल है और जितनी भी एग्जिस्टिंग बिल्डिंग्स हैं वो बहुत पुरानी हो चुकी हैं और उनमें से कुछ तो बहुत ही बुरी हालत में है। मुंबई में चालीस हज़ार हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं जिसमें से दस हज़ार तीस साल से ऊपर हैं और उनमें redevelopment करने की ज़रूरत है। मुंबई के बाहर एम एम आर रीजन में और दस हज़ार सोसाइटीज़ हैं जो तीस साल से ऊपर हैं और उनमें भी redevelopment कराने की ज़रूरत है। सिमिलरली दिल्ली में हाउसिंग सोसाइटीज़ का सर्वे चल रहा है टू चेक कि यहाँ पे redevelopment करने की ज़रूरत है या नहीं। तो बेसिकली हर मेट्रो सिटी में हाउसिंग की प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए आज नहीं तो कल redevelopment का काम शुरू होगा ही होगा। प्लस आज के टाइम पे प्रॉपर्टी के प्राइजेस आसमान छू रहे हैं, स्पेसिफिकली नए घरों के प्राइजेस जिनके साथ में एम्यूनिटीज़ भी हैं। अब एक मिडिल क्लास फैमिली के लिए ये नए कंस्ट्रक्शन के घर बहुत ही अनअफोर्डेबल होते जा रहे हैं और इसीलिए वो रीसेल में एक पुरानी सोसाइटी में घर एक्सप्लोर कर रहे हैं और ये उम्मीद करते हैं कि कभी ना कभी ये सोसाइटी redevelopment में जाएगी और उनको एक नया चमचमाता घर मिल जाएगा। प्लस बहुत सारे इन्वेस्टर्स भी इस अपॉर्चुनिटी को एक्सप्लोर कर रहे हैं। तो आज मैं डिस्कस करूंगा कि एक हाउसिंग सोसाइटी का redevelopment कराने के बेसिक रूल्स क्या हैं, लोगों के कॉमन क्वेश्चंस क्या होते हैं इसके अराउंड में, redevelopment के एडवांटेजेस क्या हैं, इससे एसोसिएटेड प्रॉब्लम्स क्या आती हैं, मेंबर्स को किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, गवर्नमेंट के क्या इनिशिएटिव्स हैं एंड फाइनली मेंबर्स को कब redevelopment के लिए अग्री करना चाहिए। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। redevelopment का सिंपल सा मतलब होता है पुरानी बिल्डिंग को गिरा के उसकी जगह पे नई बिल्डिंग बनाना। अब क्या सोसाइटी के मेंबर्स खुद ही डिसाइड कर सकते हैं कि चलो redevelopment करते हैं, पुरानी बिल्डिंग गिराते हैं, नई बिल्डिंग बनाते हैं? तो ऐसा नहीं है, इसके कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं और हर स्टेट की अपनी पॉलिसीज़ हैं, लेकिन कुछ चीज़ें हर स्टेट में कॉमन है। सबसे पहले लैंड की ओनरशिप सोसाइटी के पास होनी चाहिए, मतलब उसकी कन्वेंस डीड हो चुकी होनी चाहिए। अब बिल्डर वो ज़मीन खरीदता है, उसके ऊपर वो फ्लैट बनाता है और इंडिविजुअल लोगों को वो घर बेचता है, लेकिन वो ज़मीन की, जो सोसाइटी की ज़मीन है, उसकी पूरी टाइटल ओनरशिप ट्रांसफ़र नहीं करता। अब आइडियली सोसाइटी फॉर्म होने के बाद में बिल्डर को एक कन्वेंस डीड करवानी चाहिए और पूरे लैंड की ओनरशिप सोसाइटी के नाम पे ट्रांसफ़र करनी चाहिए। दूसरी चीज़ है कि बिल्डिंग का structural audit करवाना होगा, ये चेक करने के लिए कि क्या उसे redevelopment कराने की ज़रूरत है या नहीं। ये structural audit सिर्फ बिल्डिंग का नहीं होता, उसके आसपास का एरिया का भी होता है कि क्या यहाँ पे एक पुरानी बिल्डिंग गिरा के नई बिल्डिंग बनाना सेफ होगा या नहीं होगा। थर्ड है कि मेजॉरिटी होम बायर्स इस redevelopment से अग्री होने चाहिए, तभी जाके इसका प्रोसेस आगे बढ़ पाएगा। अब ये मेजॉरिटी का डेफिनेशन भी हर स्टेट टू स्टेट डिफर करता है, बट ये 51% से लेके 75% के बीच में मेजॉरिटी काउंट होती है।
अब redevelopment के अराउंड कुछ कॉमन क्वेश्चंस। सबसे पहले कि अगर सोसाइटी का कन्वेंस डीड नहीं हुआ है, ज़मीन उनके नाम पे नहीं है, तो क्या redevelopment हो सकता है? देन दी आंसर इज नहीं हो सकता है। लेकिन इसके अराउंड हर स्टेट की अपनी पॉलिसीज़ हैं। अब फॉर एग्जांपल महाराष्ट्र में अगर बिल्डिंग की कन्वेंस डीड नहीं हुई है, सोसाइटी के नाम पे नहीं है, लेकिन मेजॉरिटी मेंबर्स सेल्फ डेवलपमेंट के लिए अग्रीड है, तो डीम्ड ओनरशिप कंसिडर की जाएगी। डीम्ड ओनरशिप मतलब ये लोग यहाँ पे इतने सालों से रह रहे हैं तो अब ये ज़मीन सोसाइटी की ही मानी जाएगी और उसके ऊपर सेल्फ डेवलपमेंट फिर से हो सकता है। दूसरा है कि बिल्डिंग कितने साल पुरानी होगी तभी redevelopment हो सकता है। तो इसकी बेसिक गाइडलाइन ये है कि अगर बिल्डिंग तीस साल से ज़्यादा पुरानी है तो उसका structural audit करवाना चाहिए और ऑडिट की रिपोर्ट के बेसिस पे ये डिसाइड होगा कि इसमें रिपेयर से काम चल जाएगा या फिर redevelopment की ज़रूरत है। अगर बिल्डिंग तीस साल से कम है तो क्या redevelopment करवा सकते हैं? तो अगेन अगर लोगों को लगता है कि कंस्ट्रक्शन क्वालिटी अच्छी नहीं है तो वो structural audit करवा सकते हैं और ऑडिट की रिपोर्ट के बेसिस पे पता चलेगा कि उसमें स्ट्रक्चरल फॉल्ट है या नहीं। अगर स्ट्रक्चरल फॉल्ट है, अगर वो बिल्डिंग अनसेफ है तो उसका redevelopment करवाना पड़ेगा। अगर मेंबर्स ने एक बार अपना रिटर्न कंसेंट दे दिया है तो क्या वो अपना कंसेंट बाद में बदल सकते हैं? देन दी आंसर इज कि नहीं बदल सकते, क्योंकि रिटर्न कंसेंट स्टैम्प पेपर पे दिया जाता है और एक बार रिटर्न कंसेंट दे दिया तो उसको इतनी आसानी से आप बदल नहीं सकते। उसके लिए आपको फिर से कोर्ट जाना होगा, एक्सप्लेन करना होगा कि आप क्यों बदलना चाहते हो, तो बेसिकली पूरा लीगल प्रोसेस फॉलो होगा। क्या माइनॉरिटी मेंबर्स या फिर कोई एक दो मेंबर्स मिलके पूरा redevelopment का प्रोसेस को रुका सकते हैं? तो हाँ बिल्कुल, वो पूरे redevelopment के प्रोसेस को अफेक्ट कर सकते हैं। कुछ मेंबर्स केस कर सकते हैं मैनेजिंग कमेटी के ऊपर और ये केस अगर लंबा चलेगा तो उसकी वजह से redevelopment का प्रोसेस रुक जाएगा। कुछ मेंबर्स घर खाली करने के टाइम पे इश्यूज क्रिएट करते हैं जिसकी वजह से अगेन redevelopment का प्रोसेस रुक जाता है। लेकिन ये सब का एक ही काउंटर है कि बाकी मेंबर्स को इनके अगेंस्ट में लीगल एक्शन लेना होगा, क्योंकि अगर एक बार मेजॉरिटी ने अग्री कर लिया है कि redevelopment होगा और कोई मेंबर अगर इसके अंदर ऑब्जेक्शन क्रिएट कर रहा है तो उसका एक ही सोल्यूशन है, वो है लीगल एक्शन। और लीगल केस करने के बाद ही आप उस मेंबर को वेकेट करवा सकते हो और redevelopment का प्रोसेस फिर से शुरू कर सकते हो। एक redevelopment प्रोजेक्ट को कंप्लीट होने में कितना टाइम लगता है? तो बोलते हैं कि आइडियली दो साल लगते हैं, बट इन रियलिटी इससे बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, क्योंकि सभी मेंबर्स का कंसेंट लेने में, बिल्डर फाइनल करने में, बिल्डिंग बनाने के लिए सारे अप्रूवल्स लेने में बहुत सारा टाइम जाता है और इस वजह से कंस्ट्रक्शन दो साल में कभी पूरा नहीं हो पाता है। अब जब भी सोसाइटी का redevelopment होगा तो मेंबर्स को रेंट पे रहना होगा, तो ये रेंट के पैसे कौन देगा? ये डिपेंड करता है मेंबर्स और बिल्डर के अग्रीमेंट के बीच में, बट यूजुअली ये पैसे बिल्डर ही देता है। क्या एक redevelopment प्रोजेक्ट के ऊपर rera अप्लाई करता है? तो जी नहीं, rera अप्लाई नहीं करता है। क्या redevelopment करने के लिए एक बिल्डर से टाई अप करना ज़रूरी है? तो जी नहीं, ऐसा नहीं है। सोसाइटी खुद से सेल्फ डेवलपमेंट कर सकती है, वो खुद से आर्किटेक्ट और कॉन्ट्रैक्टर्स को हायर करके पूरा प्रोसेस खुद ही कंप्लीट कर सकते हैं।
अब redevelopment के एडवांटेजेस क्या हैं? सबसे पहला और ऑब्वियस है कि आपको एक नया घर मिल जाएगा और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। अब इसका लॉजिक ये है कि जिस भी बिल्डर से आप टाई अप कर रहे हो वो आपके प्रोजेक्ट में तभी इंटरेस्टेड होगा जब उसमें एडिशनल एफएसआई अवेलेबल होगी जिसको वो यूज़ करके एडिशनल पैसे कमा सकता है। मतलब उसके अंदर इतनी एफएसआई अवेलेबल है कि वो एडिशनल यूनिट्स बनाएगा जिससे पूरे बिल्डिंग की कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन भी निकल आएगी और उसका प्रॉफिट भी बन जाएगा। अब आप अगर बिल्डिंग का रिपेयर वर्क कराने जाते हो तो रिपेयर वर्क से बिल्डिंग की लाइफ सिर्फ चार या पाँच साल से बढ़ती है, और अगर बिल्डिंग बहुत ज़्यादा पुरानी है और उसमें मेजर रिपेयर चाहिए तो उसका खर्चा भी ऑलमोस्ट हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से आता है। तो बेसिकली रिपेयर वर्क में आपका खर्चा भी बहुत ज़्यादा है और लाइफ भी ज़्यादा नहीं बढ़ती। तो उससे बेटर ये है कि आप पूरे प्रोजेक्ट का redevelopment करवा लो, जिससे आपको पूरी एक नई बिल्डिंग मिल जाएगी, उसके लेआउट्स भी नए होंगे और उसमें होपफुली एमिनिटीज़ भी होंगी जैसे car parking, club, play area. तो बेसिकली आपको पूरा का पूरा एक नया घर मिल जाएगा, वो भी ज़ीरो कॉस्ट पे। सेकेंडली, अगर लैंड का अवेलेबल एफएसआई ज़्यादा है तो ये भी पॉसिबिलिटी है कि आपका घर का साइज़ थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा हो जाए, और अगर आपको एडिशनल स्पेस खरीदनी भी है तो भी ये आपको लोएस्ट कॉस्ट में मिलेंगी क्योंकि आप ऑलरेडी मेंबर हो। थर्ड, अगर आपका लैंड प्राइम लोकेशन पे है और अच्छी खासी एफएसआई अवेलेबल है तो ये भी पॉसिबिलिटी है कि बिल्डर आपसे एक अच्छा सा प्रॉफिट शेयर करे या फिर बड़ा सा कॉर्पस फंड दे दे जिससे आपका फ्यूचर मेंटेनेंस फ्री हो जाए। और अगर आप खुद से सेल्फ डेवलपमेंट करा रहे हो तो सभी मेंबर्स को काफ़ी अच्छा प्रॉफिट शेयरिंग भी मिल सकता है। एंड फाइनली, जो भी आपका नया घर बनेगा उसकी मार्केट वैल्यू आपके एग्जिस्टिंग घर से काफ़ी ज़्यादा होगी, तो ऑब्वियसली आप उसको बेच के भी अच्छा प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो। अब redevelopment के काफ़ी सारे एडवांटेजेस तो हैं, लेकिन उसके साथ में काफ़ी सारे इश्यूज भी आते हैं। सबसे पहले सभी मेंबर्स को अग्री करवाना, सेम पेज पे लेके आना, ये अपने आप में बहुत बड़ा टास्क है। और मैंने बहुत बार देखा है कि कहीं पे एक दो मेंबर्स अड़ जाते हैं जिसकी वजह से redevelopment process शुरू होने में सालों लग जाते हैं। सेकेंडली, सबसे बड़ा फियर है कि एक बार redevelopment का प्रोसेस शुरू हो गया और उसके बाद में वो कहीं पे जाके फंस गया तो क्या होगा। बहुत बार ऐसा होता है कि बिल्डर बीच में काम बंद कर देता है क्योंकि उसे ऐसा लगने लगता है कि ये प्रोजेक्ट उसके लिए प्रॉफिटेबल नहीं है। कभी कोई मेंबर लीगल केस कर देता है, कभी कोई अगल बगल की सोसाइटी कोई लीगल केस कर देती है, कभी कभी कोई अप्रूवल्स मिलने में बहुत ज़्यादा डीले हो जाता है या फिर अप्रूवल्स नहीं मिलते हैं। अगर सोसाइटी किसी डिफेंस एरिया या किसी एयरपोर्ट एरिया के पास है तो उसकी हाइट रिस्ट्रिक्शन होती है, उसके अप्रूवल्स में इशू आ जाते हैं। महाराष्ट्र में साढ़े चार हज़ार redevelopment प्रोजेक्ट्स स्टकअप पड़े हैं which are affecting almost one lakh families. Problem यह है कि एक बार प्रोजेक्ट फंस गया और अगर आप कोर्ट चले गए और लीगल केस शुरू हो गया तो ये कितना लंबा चलेगा इसका कोई आइडिया नहीं है। और इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि लोग एक साथ आके ये केस लड़ते नहीं है क्योंकि सबकी लाइफ बहुत बिजी है, सबको अपने काम पे जाना है। तो बेसिकली लोग एक साथ आते नहीं हैं और अपने ही केस को ढंग से फॉलो अप नहीं करते। इसके अलावा पूरे प्रोसेस में करप्शन की पॉसिबिलिटी होती है between the managing committee and the builder. Builder बहुत बार अनऑथोराइज कंस्ट्रक्शन कर देता है टू अर्न एडिशनल प्रॉफिट्स, जिसकी वजह से बाद में ओसी नहीं आता और फिर प्रॉब्लम होती है।
बिल्डर्स अच्छे व्यू वाले यूनिट्स, अच्छे लेआउट वाले यूनिट्स अपने पास रख लेते हैं फॉर सेल और मेंबर्स को दबे हुए यूनिट्स देते हैं, जिसकी वजह से मेंबर्स और बिल्डर के बीच में फिर आर्ग्यूमेंट हो जाता है। redevelopment के दौरान लोगों को रेंटेड अकोमोडेशन में रहना पड़ता है, जिससे काफ़ी सारे लोगों को परेशानी होती है। प्लस जिन्होंने अपने घर में खर्चा किया है, कुछ काम करा है, कोई परमानेंट फिक्सचर बनाया है जिसको वो घर से निकाल नहीं सकते, तो ये फिक्सचर तो लॉस हो जाएगा, but this is a collateral damage. Finally जब घर रेडी हो जाता है तो जितनी भी आपको एडिशनल स्पेस मिली है उसके ऊपर आपको रजिस्ट्री करवानी होती है at the existing market value, मतलब उस पर भी आपको एडिशनल खर्चा आएगा। प्रॉपर्टी टैक्स बढ़ जाएगा, एमिनिटीज़ होने की वजह से आपका मेंटेनेंस का कॉस्ट बढ़ जाएगा हर महीने का। और जब नई बिल्डिंग बन के तैयार हो जाती है तो काफ़ी सारे नए लोग भी उसमें रहने आते हैं और ऐसा बहुत बार देखा गया है कि जो नए लोग रहने आते हैं उनके बीच और जो एग्जिस्टिंग पुरानी मैनेजमेंट है उनके बीच में काफ़ी बार फ्रिक्शन आता है। और फाइनली अगर आप खुद से सेल्फ डेवलपमेंट कर रहे हो तो इसमें आपको एक स्ट्रॉन्ग नॉलेजेबल मैनेजिंग कमेटी चाहिए, अदरवाइज इस पूरे प्रोजेक्ट को मैनेज करना इतना आसान नहीं होगा। और प्लस ऐसे केस में फाइनेंसेस को लेकर काफ़ी हेरा फेरी होती है और प्रोजेक्ट डिले हो जाता है। अब ऐसे कुछ पॉइंट्स जिनके ऊपर मेंबर्स को बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए redevelopment कराते हुए। सबसे पहले सोसाइटीज यूजुअली ऐसे बिल्डर को सिलेक्ट करती हैं जिसका प्राइस बिड सबसे ज़्यादा आया होता है। अब प्राइस बिड के अलावा उनको बिल्डर का एक्सपीरियंस, उसका डिलीवरी ट्रैक रिकॉर्ड और उसकी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी भी ध्यान देनी चाहिए, क्योंकि ऐसा बहुत बार हुआ है कि बिल्डर्स ने बीच में ही प्रोजेक्ट को अबैंडन कर दिया है। दूसरी चीज़ जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है agreement between the members and the builder. बहुत बार ये अग्रीमेंट करेक्टली ड्राफ्ट नहीं होता, जिस वजह से मेंबर्स को बाद में बहुत बड़ा लॉस झेलना पड़ता है। इसीलिए एक अच्छा लॉयर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अग्रीमेंट में क्लियरली मेंशन होना चाहिए कि कितना कारपेट एरिया मिलेगा, एडिशनल एरिया कितना मिलने वाला है, ये प्रोजेक्ट कब तक कंप्लीट होगा, ये प्रोजेक्ट अगर डिले हो गया तो बिल्डर की पेनल्टी क्या होगी, वो एडिशनल एमिनिटीज़ क्या-क्या देने वाला है, वो एडिशनल पैसा कितना देने वाला है या फिर वो कॉर्पस फंड कितना देने वाला है, अगर वो रेंट पे घर दे रहा है या फिर वो रेंट पे कर रहा है तो वो कितना होगा, शिफ्टिंग चार्जेस कितने होंगे। ये सारी चीज़ों की क्लैरिटी उस अग्रीमेंट में होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो बाद में जाके बहुत ज़्यादा इश्यूज क्रिएट हो जाते हैं। इसके साथ में एक बैंक गारंटी भी लेनी चाहिए। यूजुअली ये bank guarantee 20% of the total value होती है। एंड फाइनली redevelopment कमेटी को ये इंश्योर करना चाहिए कि हर मेंबर को ये क्लियरली पता है कि बिल्डर का फाइनल ऑफर क्या है, क्योंकि बहुत सारे लोग स्टार्टिंग में ध्यान नहीं देते और उसके बाद में वो इशू क्रिएट करते हैं, जिसकी वजह से पूरा redevelopment का प्रोसेस रुक जाता है। तो इन अ नटशेल redevelopment करा के तभी फायदा है जब आपके पास available FSI is more than the existing consumed FSI by the society. तभी कोई बिल्डर आपके प्रोजेक्ट में इंटरेस्टेड होगा, तभी आपको आपका घर फ्री मिलेगा और शायद कुछ एडिशनल प्रॉफिट भी मिले। अगर आपके पास मिक्स्ड यूज का अप्रूवल है, मतलब अगर आप कोई कमर्शियल शॉप्स भी बना सकते हो सोसाइटी में, तो और ज़्यादा एडेड एडवांटेज है।
अब मेट्रोज में लैंड अवेलेबिलिटी और पुरानी अनसेफ बिल्डिंग्स का इशू ग्रेजुअली बढ़ता जा रहा है, जिस वजह से काफ़ी सारी स्टेट गवर्नमेंट बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गई हैं। अब फॉर एग्जांपल महाराष्ट्र में एक सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम बनाया गया है, जहाँ पे सेल्फ डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स को तीन महीने में अप्रूवल मिलेगा। इसके अलावा कुछ सिलेक्टेड कोऑपरेटिव बैंक्स को बोला गया है कि वो सेल्फ डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स को सब्सिडाइज रेट्स पे फाइनेंस भी देंगे। प्लस जो आपको एडिशनल एरिया मिलता है नए घर के अंदर, उसके ऊपर स्टैम्प ड्यूटी रजिस्ट्रेशन चार्जेस भी महाराष्ट्र में कम कर दिए गए हैं। इसके अलावा जो स्टक प्रोजेक्ट्स हैं उनको भी महाराष्ट्र गवर्नमेंट टेक ओवर कर रही है ताकि उनको भी टाइमली कंप्लीट किया जा सके। तो बेसिकली आज मुंबई में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है और इसीलिए महाराष्ट्र गवर्नमेंट redevelopment को लेके काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है। बट आज नहीं तो कल बाकी सारी स्टेट गवर्नमेंट्स भी redevelopment को लेके बहुत ज़्यादा इनिशिएटिव्स लेके आएंगी और एक्टिव होंगी, बिकॉज वो एक ही तरीका है हाउसिंग की प्रॉब्लम सॉल्व करने का। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स, फैमिली, कलीग्स के साथ में शेयर कीजिए। और अगर आप इंडियन Real estate के बारे में और जानना चाहते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं इसी तरीके से Real estate पे और वीडियोस बनाता रहूँगा। That's all for today. Signing off, I am Rohan Bhardwaj. Take care, have fun.